नमस्कार दोस्तों, एक बार फिर से स्वागत है the filmi talim में। दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं salman khan उर्फ भालू की। कल मूवी रिलीज हुई है किसी की मुंडी किसी के धर, कल रिलीज हो गया है। कहानी में भालू 60 साल का दिखाया गया है और कमाल के भालू के जैसे लंबे लंबे बाल, 60 साल के उम्र वाले। और भालू के 4 भाई होते हैं जो छोटे होते हैं और भालू के मम्मी पापा दुनिया से कोच कर गए होते हैं। अब भालू से छोटे भाई जो हैं ये चुपके चुपके से प्यार करने लगते हैं और भालू ना कि शादीशुदा रहते हैं ना कि प्यार किए हुए रहते किसी से। अचानक से इनके छोटे भाई ने चारों भाई मिलकर के सोचते हैं कि भालू को प्यार करा दिया जाए और प्यार कराने के बाद उनसे शादी किया जाए, उनका शादी हो जाए ताकि हम लोगों का भी शादी हो जाए। तो भालू के साथ pooja hegde प्यार करने लगते हैं। भालू का जब पहली फिल्म रिलीज हुई तो pooja hegde का जन्म भी नहीं हुई थी। अब बचे हुए उम्र कम है, पैसे बहुत सारे हैं, हर इंसान को पैसा पसंद आता है, तो इसलिए भालू से प्यार करने लगता है। और प्यार करने लगता है तो देखिए किसी भी चीज़ में जब अच्छे दिन आता है तो बुरे दिन भी आने लगता है। उसी बीच कुछ गुंडों की एंट्री हो जाती है और गुंडे यानी भालू जिनसे प्यार करते हैं उनके परिवार को गुंडे उठाने का प्लान लगाते हैं। इसी बीच भालू को पता चलता है और भालू एक्शन करते हुए हजारों लोगों को मार देता है। अब यही इसकी प्लॉट है। और मूवी में डायलॉग डिलीवरी कमाल के हैं। भालू ने एक डायलॉग बोले हैं, हम तुम्हें इतना मारेंगे कि हंसने भी नहीं देंगे और न रोने भी नहीं देंगे। क्या बात है, भालू की डायलॉग भालू के जैसा ही है। खैर, और गाना भी अच्छा है, सुनेंगे तो आपको नींद आ जाएगी, आप ऐसे समझिए। और 3-4 वो गाना है जो ऐसे ही है। और इस मूवी की अगर डायरेक्टर की बात करें तो बाबा धाम जी ने इस मूवी को डायरेक्ट किया है। क्यों साले उसको मूवी की डायरेक्टर बनाते हैं, उनको तो अच्छा तरीके से मूवी की डायरेक्शन करना आता भी नहीं है। और pooja hegde की डायलॉग है भा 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 भा, इतना बोलते बोलते समझिए उसके मुंह में मच्छर घुस जाता है और बोली नहीं निकलता है, पानी पिलाना होगा, ऐसे ही है। बस कुल मिलाकर के एक बोरियत फिल्म हो, फिल्म होने वाली है। और खैर अगर अमिताभ बच्चन की एक्टर की बात करें एक्टिंग की, तो अमिताभ बच्चन जी भी एक्टिंग अच्छा की है। कुल मिलाकर के एक समझिए बोरियत फिल्म, 2.5 घंटे की फिल्म है, बोर जैसे फील होगी। तो दोस्तों ये रही मेरी किसी की मुंडी किसी की धर की रिव्यू। अगर जानकारी अच्छी लगी तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। अगर आपके मन में कोई सवाल या कोई क्वेश्चन है कमेंट में कमेंट मेंशन कीजिए। बस आज के लिए इतना ही। Thank you, खुदा हाफिज़ एंड टेक केयर, अपना ख्याल।